नोड़ा में प्राइवेट अस्पतालों का खेल सरकारी जाँच में टेंगू रिपोर्ट फेल रिपोर्ट में खेल सरकार ने कसी नकेड नेगटिव मरीजों को पॉज्टिव बनाया केंद्री लैब की जाँच रिपोर्ट में बड़ा खुलासा नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अन्शिका पाठक नौईडा में डेंगू के इलाज के नाम पर जम कर फर्जी वाड़ा सामने आया है प्राइविट अस्पताल डेंगू के नाम पर मरीजों की जेब पर डाका डाल रही है सरकारी आखडों ने लापरवाँ अस्पतालों की पोल खोलते हुए नई गाइडलाइन्स जारी की है बरसात के मौसम में डेंगू मरीजों की संख्या बढ़ने से अस्पतालों में भीड शुरू हो जाती है लेकिन इस बीच नोईडा से एक चौकाने वाली ख़बर सामने आई है जिसमें नीजी अस्पताल मरीजों के इलाज के नाम पर उनके जेप पर डाका डाल रहे है देंगू के नाम पर प्राइवेट अस्पतालों का खेल जारी है आपको बता दे ये हम नहीं आखले बया कर रहे है गौतम बुद्नगर में दो डेंगू की लैब हैं जहां पर रिपोर्ट होती है बात करें तो जिला अस्पताल में 1224 अलाईजा के टेस्ट आए थे जिसमें से 204 ही डेंगू की पुष्टी हुई है बाकी 1000 से जादा यसे मरीज है जिनका प्राइवेट अस्पताल डेंगू बता कर रिलाज कर रहे हैं दरसल जिला स्वास्त विबाग की तरब से तयार रिपोर्ट में प्राइवेट अस्पतालों की मनमानी की रिपोर्ट सामने आई है रिपोर्ट के मुताबेक नुएडा में अब तक 1224 नमूनों की सरकारी अस्पताल की केंद्रिय लैब में एलाईजा जाच हुई है जिसमें सिर्फ 201 की रिपोर्ट ही पॉजिटिव आई है बाकी 2023 नमूनों की जाच में मरीजों में देंगू की पुष्टी नहीं हुई है स्वास्त विभाग ने अब नीजी अस्पतालों पर नकेल कसने की तयारी कर ली है नुएडा से खबर आने के बाद सरकार की ओर से नीजी अस्पतालों को गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है जिसमें डेंगू की टेस्ट के लिए मरीजों के दो सेंपल लिये जाएंगे प्राइबेट लैब में पॉजिटिव पाय जाने पर दोबारा टेस्ट होगा दूसरा टेस्ट जिला होस्पिटल में क्रॉस चेक होगा गड़बडी पाए जाने पर लैब पर करवाई होगी जो टेस्ट होगा एलाईजा टेस्ट होगा वो दो सैंपल लिये जाएंगे दो सैंपल में से एक सैंपल अगर प्राइवेट अस्पताल में पॉजिटिव आता है फिलाल नोईडा के नीजी अस्पतालों पर करवाई की बात हो रही है क्योंकि बिभाग को ये भी अंदेशा है कि नीजी अस्पतालों की मनमानी से बिभाग को डेंगू मरीजों के सही आकड़े नहीं मिल पा रहे हैं इसका मतलब साफ है कि नोईडा में नीजी अस्पताल कुछ ना कुछ तो गड़बड कर रहे हैं हर डेंगू के मरीजों को भरती करने के जरूत नहीं होती ज्याज़त तर मरीजों को घर में इलाज किया जा सकते हैं अगर सिम्टम्स माइल्ड है और उसके प्लेटलेट से क्रिटिकल लेवल से उपर है तो आप घर में इलाज कर सकते हैं उन्हीं को भरती करने के जरूत होती है जिनका लक्षड बहुत जादा है बुखार बहुत हाई ग्रेड है बॉड़ी में चकत्ति आ रहे हैं ब्लीडिंग का डर है या ब्लेड पैशर का हुआ है वहीं सीनियर फीजिशन डॉक्टर एम वली का रुख थोड़ा अलग है इनका मानना है कि डेंगु की जाच करने वाले लैप्स को एडवांस करना जरूरी है ताकि सही रिपोर्ट मिल सके दरसल डेंगु मरीजों की पुष्टी पहले जिलास बताल की लैब में होती थी लेकिन पिछले वर्स से चाइड़ पीजियाई की लैब को भी इसके लिए माननेता मिली है निजी अस्पतालों को हर तीन दिन में क्रॉस जाच के लिए नमूने भेजने के निर्देश आएं लेकिन अधिकांश अस्पताल जानकारी छिपा रहे हैं जिस पर विभाग सक्त हो गया है यह अब स्वास्थ विभाग ने सक्त कदम उठाया है फिलाल जिस तरीके से आकड़े आए हैं वो हकीकत जमीनी स्तर पर कुछ और ही बया कर रहे हैं कामरामन बीनु बाजिल के साथ हिमान शुचु शुकला न्यूज एटीन नॉइडा तो न्यूज एटीन की खबर का बड़ा असर हुआ है स्वास्थ विभाग ने बड़ा आदिश देते हुए कहा कि डेंगू की पुष्टी के लिए एलाइजा टेस्ट ही मानने होगा रापिड कार प्लेटेट्स के अधार पर ही जेंगू की पुष्टी ना करें ऐसे हॉस्पिटल पर कार्रवाई होगी ये स्वास्थ विभाग ने कहा है तो बड़ा असर न्यूज 18 की खबर का हुआ है यहाँ पर अलाइजा टेस्ट ही मानने होगा ये एल्थ विभाग ने कहा दिया डेंगू टेस्ट को लेकर स्वास्थ विभाग के इन गाइडलाइन्स को जिसने नहीं फौरो किया उस पर कार्रवाई भी हो सकती है और अब आपको दिखाते हैं नॉइडा में एक आठ साल की बच्ची के साथ एक प्राइबिट अस्पताल ने जांच में ऐसा ही खेल किया है एक आठ साल की बच्ची के वारन फीवर को डेंगू बता कर भरती करने के लिए फोर्स किया जबकि वही रिपोर्ट बाहर चेक करवाई गई तो डेंगू नहीं था स्वेता जी आपकी बेटी कुछ सिम्टम्स क्या थे और आप जब अस्पताल गई तो डॉक्टर्स ने क्या कहा था जी मेरी बेटी जो आठ साल की है उसे पिछले एक सपता से फीबर आ रहा था बस फीबर उसे हाई आ रहा था मतलब 103 डिग्री टू 104 डिग्री तक जा रहा था और उसे कोई सिम्टम्स नहीं थे अनली फीबर था नो पेन इन बॉड़ी एंड नो वुमेटिंग नो एनी प्रॉब्लम तो जब आप अस्पताल गए डॉक्टर को दिखाया आपने तो डॉक्टर से क्या बात चीत हुई और डॉक्टर ने क्या कहा आप से डॉक्टर ने मुझे यही बताया कि आप इसे एड्मिट कर दो मुझे डेंगु का डाउट है हम टेस्ट करवाते हैं उसके बाद मैं कंफ सेंट कराइब टेस्ट करवाने में मैंने अस्पताल में भी करवाया बाहर से भी करवाया क्योंकि मुझे exclus. तो हम करना चाहते हैं, हम क्रॉस टेस्ट करवाएंगे, तो मैंने दो बार टेस्ट करवाए थे, मुझे पांच हजार लुपे लग गये थे, तो टेस्ट में क्या निकल के आया है? टेस्ट में बस वही था, प्लेटलेट्स कम थे और कुछ नहीं था, लेकिन डॉक्टर का कहना था कि डेंगू है, जबकि मैंने बाहर के कई डॉक्टरों से अपने फैमिली डॉक्टर से पूछा, तो उन्होंने कहा कि डेंगू टेस्ट निगेटिव है, लेकिन यहां के डॉक डॉक्टर बता रहे थे और जो रिपोर्ट थी, दोनों अलग अलग थी, डॉक्टर जो अस्पताल के थे, वो लगातार यह कह रहे थे, कि डेंगू है, लेकिन जो बाहर रिपोर्ट दिखाई गई है, उसमें डेंगू की कहीं पुछ्ची नहीं थी, तो नॉड़ा का हाल आपने देखा, अब आपको गाजयबाद में सरकारी अस्पताल का हाल दिखाते हैं, नॉड़ा के प्राइवेट अस्पतालों में बेड नहीं होने का हवाला देकर, मरीजों के साथ खेल हो रहा है, वही सरकारी अस्पतालों में बेड खाली है, यह देख सकते हैं तमाम त्यारीय यहां शासनि पर स्वाशनिय कोई तरीकिसे हैं त्यारी के लिमी ने रख ल्टिक oh अज्ट हो लगाते बारे इसलिए होई यहां की से होल कुई भी अरफि आफyssति ना होने सरकारी अस्पिताल के हाला दिना आपको दिखाना चाहूंगा यहां यह तक्रीबन 20 बैडों का यह बनाया गया है डेंगो वाड और इस बैड में से भी अभी तार से पांच जो बैड हैं वो खाली पड़े हुए हैं लेकिन जिस सरीके से प्राइवेट अस्पितालों में एक म लोग हैं उन्हें स्विधाएं भी पूरी मिल रही हैं कि अब सब्सक्राइश के साथ हमें प्रावान यू जितितों प्रदेश